दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं मित्र अनुराग और आज मेरे पास एक बड़ी ही अच्छी वीडियो है, एक रियल लाइफ के सिनेरियो। जैसे आप में से काफी लोगों को पता है मैं एक ऑनलाइन कोच हूं। तो आज एक ऐसा कमाल का ट्रांसफॉर्मेशन है हमारे पास। ये ट्रांसफॉर्मेशन ऐसा नहीं है कि going from fat to six pack abs, मतलब फिजिक वाइज चीज नहीं है, ये बात है हेल्थ के हिसाब से। और ये जो मेरे क्लाइंट हैं चौंतीस वर्षीय हैं, तो मैं पूरी Blood रिपोर्ट आपको साथ दिखाऊंगा, ऐसे हवा में कोई बात नहीं करेंगे। तो जब हमने काम करना शुरू किया था, आप देख सकते हो जो पहला यहाँ पे जो ब्लड टेस्ट है सत्ताईस मार्च को लिया गया था। अब जब हमने ब्लड टेस्ट किया तो ब्लड टेस्ट करने के बाद कुछ बड़ी बड़ी चीजें हमारे सामने आई। और सबसे पहली चीज क्या थी, जो इनका H B A one C है, H B A one C इनका नौ था। जिन लोगों को नहीं पता H B A one C होता है तीन मंथ का एवरेज ब्लड ग्लूकोज लेवल्स होते हैं। तो अगर फाइव पॉइंट सेवन के ऊपर H B A one C है तो उसको टाइप टू डायबिटीज बोला जाता है। तो हालत बड़ी खराब थी। अब फास्टिंग ब्लड शुगर इनका तीन सौ चार था, ऑन एन एवरेज सौ एक सौ बीस के आसपास हो, सौ अच्छा माना जाता है, पहले एक सौ चालीस माना जाता था, लेकिन चलो सौ एक सौ बीस के आसपास हो, that's a good number. Fasting hundred से कम हो तो ज्यादा अच्छा। अब इनका जो एक बहुत बड़ी चीज थी वो ट्राइग्लिसराइड्स थे। ट्राइग्लिसराइड सिक्स सेवेंटी थ्री है। अब देखो ट्राइग्लिसराइड सिक्स सेवेंटी थ्री इतना बड़ा नंबर है, जिन लोगों को नहीं पता आपके लिपिड प्रोफाइल में जहाँ पे कोलेस्ट्रॉल लेवल्स होते हैं वहां पे ट्राइग्लिसराइड नंबर भी होता है। तो सिक्स सेवेंटी थ्री था और इसका मतलब ये था कि मतलब अब मान के सिंपल शब्दों में ब्लड में जो फैट होता है तो ट्राइग्लिसराइड्स बोलते हैं। तो अगर आपके लेवल्स हाई होते हैं ट्राइग्लिसराइड्स के तो पेनक्रियाटिस या फिर जो कोरोनरी आर्टरी डिजीज होता है, सी ए डी होता है, जो हार्ट अटैक हो सकता है, उसके लिए आपकी जो चांसेस होते हैं बहुत बढ़ जाते हैं। तो this was like ये, ये सबसे खतरनाक नंबर था इसमें। टोटल कोलेस्ट्रॉल टू सेवेंटी नाइन था, लेकिन स्टिल आराम से उसको मैनेज कर सकते थे, उतने, उतना कोई बहुत ज्यादा खतरनाक भी नहीं था। जीजीटी जो एक टाइप का लिवर वेरिएबल है वन सेवेंटी सिक्स था, इनको Fatty Liver कंडीशन भी थी। अब फास्ट फॉरवर्ड सेकंड सितंबर, अब रिजल्ट्स देखिए। H B A one C हो गया सिक्स पॉइंट टू, जो कि थ्री मंथ्स का एवरेज ब्लड ग्लूकोज है। ऑलमोस्ट हमने टाइप टू डायबिटीज रिवर्स कर लिया यहाँ पे, I guess चार महीने और, और ये पूरी तरह हो जाएंगे। उसका फास्टिंग ब्लड शुगर जो तीन सौ चार थी वो अभी एक सौ पांच है। उसके बाद ट्राइग्लिसराइड, जिसका पर्सनली मुझे बहुत डर लग रहा था इनके केस में क्योंकि एबनॉर्मली हाई था, वो सिक्स सेवेंटी थ्री था, अभी वन ट्वेंटी फोर आ गया है, तो बिल्कुल रेंज में आ गया। उसका टोटल कोलेस्ट्रॉल टू सेवेंटी नाइन था, टू ट्वेंटी थ्री था, और जो जीजीटी वन सेवेंटी सिक्स था जो कि Fatty Liver था, तो अब वो हो गया सिक्सटी। तो मान के चलिए हमने छह महीने में almost type two diabetes reverse कर ली, Fatty Liver रिवर्स कर लिया, हाई ट्राइग्लिसराइड जो कि इनके हार्ट के लिए, पूरी बॉडी के लिए बहुत ही खतरनाक चीज थी, हमने वो भी रिवर्स कर लिया। तो अब मैं बताता हूँ हमने किया कैसे। तो ये एक चौंतीस वर्षीय Software Engineer है। एज यूजुअल आजकल हमारे यहाँ शराब के बिना कोई पार्टी होती नहीं है। अब प्रॉब्लम क्या है ना अल्कोहल से, अगर हम बहुत स्ट्रेसफुल लाइफ जीते हैं और जो कि अच्छी पोजीशंस पे जितने भी लोग हैं स्ट्रेस उनकी लाइफ का इंटेग्रल पार्ट है। यहाँ पे एंटरप्रेन्योर हो, स्ट्रेस आपकी लाइफ का इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर हमने क्रच ऐसी ढूंढ ली जिससे जैसे अल्कोहल हो गया, स्मोकिंग हो गई, पॉर्न हो गया, इस टाइप की कोई चीज़ है, तो ये हमें बिल्कुल बर्बाद कर देगी। तो इसके लिए सबसे पहला पार्ट क्या था, हमने कहा alcohol is like no and no. और मैंने एक एग्जैक्ट बात उनको ये बोली थी, मैं अगर देखो आपका बच्चा है छोटा, अगर आप उनके लिए जीना चाहते हो तो you have to choose one. और उस दिन के बाद अल्कोहल बिल्कुल बंद हो गया। अब अल्कोहल जब बंद हुआ उसके बाद क्या हुआ, देखो अल्कोहल जो होता है ना, मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि there is a difference between falling asleep और फॉलिंग अनकॉन्शियस। अल्कोहल आपको बेहोश करता है, तभी जब आप अल्कोहल रात को पीते हो सुबह उठ के आपको you don't feel fresh, आपको फ्रेशनेस वाला पार्ट जो है वो फील बिल्कुल भी नहीं होता, लाइक जीरो फील होता है। वो क्यों? क्योंकि डीप स्लीप में आए नहीं। अगर डीप स्लीप में आप नहीं आएँगे तो आपकी जो हेल्थ और लॉन्जिविटी के सबसे बड़ा कंपोनेंट है आप उसको ऑप्टिमाइज नहीं कर रहे। तो जब अल्कोहल छूटा, इसके जो डायरेक्ट असर हुए वो तो हुए, जैसे लीवर ठीक हो गया, बाकी चीजें हो गई, ट्राइग्लिसराइड्स लेवल कम हो गए, लेकिन नींद बेटर हो गई। अब देखिए जब नींद बेटर हो गई, पहले मैं एक बार बताता हूँ इनका जो, इनकी जो हाइट थी ठीक है सिक्स फुट टू और एक सौ बीस पच्चीस किलो के आसपास थे, एक सौ बीस किलो के ऊपर थे। अब इनको पहले वर्कआउट करने का शौक था, लेकिन वेट इतना हो गया था हम क्या करें। तो इसके लेकिन एक चीज उन्होंने मैं खुद फोन की सुबह सुबह कि कहते हैं मतलब जब अल्कोहल छूट गया कुछ दिन से तो मेरे को सुबह एनर्जी बहुत अच्छी आ रही है। एनर्जी क्यों आ रही है? क्योंकि नींद बेटर हो गई है। तो जब नींद बेटर हो गई तो उसके बाद हमने वॉकिंग करना शुरू कराया, सिंपल प्लेन वॉकिंग, ठीक है, कुछ और काम नहीं किया। आप जैसे सुबह उठते थे वॉक करने चले जाते, दिन को वॉक करते, रात को वॉक करते थे। तो आहिस्ता आहिस्ता टोटल कुछ दिनों में ऐसा हो गया कि ये दिन की दो दो घंटे ऑलमोस्ट वॉक करने शुरू हो गए थे। मतलब जब भी इनको कुछ भी मिले, जैसे फोन पे बात करनी है वॉक कर ली, घर पे कोई डिस्कशन करनी है वाइफ के साथ वॉक कर ली, तो एक एक्टिविटी हमने करना शुरू कर दिया। और उसके बाद जैसे जैसे वेट थोड़ा कम होना शुरू हुआ तो हमने इनको जिम में सिस्टम इनका सेट कर दिया। और दूसरा पार्ट था वो था डाइट का। मुझे एक चीज इंश्योर करनी थी कि डाइट इनकी मुझे बहुत सिंपल रखनी थी, क्योंकि देखिए एक इंसान जब इंप्रूव करना चाहता है ना, अगर आप डाइट दिन के छह आठ छोटे छोटे मील्स दोगे, जो कि वैसे ही साइंस सपोर्ट नहीं करती इस व्यू को कि आपको दिन को छोटे छोटे मील्स देने, मैं बड़े मील्स का फैन हूँ, तो मैंने इनको दिन के दो बड़े मील्स दिए। दोनों मील्स में क्या था, वेजीज बहुत सारी थी, क्योंकि मैं चाहता था इनके पेट में फाइबर खूब सारा जाए, और बेसिकली किसी टाइप का प्रोटीन होता था, चिकन होता था, पनीर होता था, बीच में रोटी डाल लेते थे, लेकिन मोस्टली लो कार्ब था, मतलब low carb, little bit moderate protein, moderate fat, और मतलब ये चेंज होता रहता है, लेकिन मोस्टली हमारी जो फिलोसफी थी ये थी। थर्ड पार्ट हमने क्या ऐड किया, इनकी डाइट में हमने फास्टिंग अच्छी खासी ऐड की। तो बीच में ऐसा टाइम आ गया था उन्होंने ऑलमोस्ट तीन चार दिन का फास्ट किया, और अब तो ये फास्टिंग में प्रो हो गए। मेरा भी प्लान था एक लंबा फास्ट करने का नौ दिन का, तो उन्होंने कहा था नेक्स्ट टाइम जब नौ दिन का फास्ट करेंगे तो हम साथ में फास्ट करेंगे। अब इनकी मेंटालिटी पाँच छह महीने में ऐसी हो गई है। उसका सप्लीमेंट्स की बात करें तो हमने I guess एक वे प्रोटीन यूज किया, वो भी कभी-कभी, हर दिन यूज नहीं करते थे। उसके बाद vitamin D, vitamin B twelve, क्योंकि ये उनके थोड़े कम थे। इसके अलावा कोई मल्टीविटामिन, कोई हाँ मैग्नीशियम कई बार हमने यूज किया क्योंकि नींद के लिए थोड़ा बेटर होता था, कभी-कभी अश्वगंधा यूज करते थे, लेकिन ओवरऑल कोई फैट बर्नर या कोई बाकी की चीज हमने यूज नहीं की। और एक पार्ट जो थी जो हमने प्रायोरिटाइज किया था कि नो मैटर कितने भी बिजी हैं, हमने सोने और उठने का टाइम जो है, अगेन मैं नींद पे ज्यादा फोकस कर रहा हूँ, उस पर फोकस कर, उस पर हमने था कि आपने अगर बारह बजे सोना है तो बारह बजे सोना, आठ बजे उठना तो आठ बजे उठना, ऐसा नहीं करना है कि बारह बजे उठ के सोने के बाद छह बजे उठ के दो घंटे वर्कआउट कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो स्लीप है वो नींद के ज्यादा ऊपर आती है। फिर हमने जो एक और चीज बड़ा प्रायोरिटाइज किया जिस चीज को, वो पार्ट था सनलाइट का। देखिए, हम सनलाइट को एसोसिएट करते हैं सिर्फ़ विटामिन डी से। विटामिन डी हमारी बॉडी जनरेट करती है जब सनलाइट हमारी स्किन पे पड़ती है। लेकिन सिर्फ़ वो पार्ट नहीं होता। Overall mood energy wellbeing sun का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है भाई। तो मतलब मेरी हिदायत ये रहती थी कि सुबह, शाम, दोपहर को जब भी आप निकल सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं get a lot of sun जब उन्होंने ये चीज़ करनी शुरू की, उनका जो मूड है एनर्जी लेवल्स हैं, उसमें उन्होंने बड़ी ही बढ़ोतरी उनको पाई। तो ये सब सिंपल सिंपल चीज़ें करके हम ये सब करने में सक्सेसफुल हुए। देखो, मैं एक बात बताता हूँ कि दवाइयों का अपना रोल ज़रूर है, लेकिन दवाइयाँ किसी को क्योर नहीं कर सकती, हम सबको पता है। दवाइयाँ थोड़े टाइम तक आपकी हेल्प कर सकती हैं जब कंडीशन आपकी खराब है, लेकिन उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपका न्यूट्रिशन है, आपका लाइफस्टाइल है, आपकी मूवमेंट है, सब चीज़ें। ये इनमें इतनी पार है, लेकिन जब भी हम किसी डिज़ीज़ ठीक करने की बात करते हैं, हमें लगता है क्या डाइट से ठीक हो जाएगी यार? क्या थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करके ठीक हो जाएगा? क्या थोड़ा बहुत फास्टिंग करके ठीक हो जाएगा? ये सब चीज़ें इकट्ठी, इनसे पावरफुल दूसरी कोई चीज़ नहीं। I guess आप किसी डॉक्टर के पास भी जाएँ जो मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, वो भी इस चीज़ से मना नहीं करेंगे। तो गाइस आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला, क्योंकि मैसेज वीडियो का यही था कि अल्टीमेटली आपकी बॉडी बहुत स्मार्ट है, ये अपने आप को ठीक करना जानती है। एक सिंपल एग्जांपल देखिए, जैसे किसी को अगर बाजू टूटती है, बाजू टूटती है, आप क्या करते हो? आपको स्पेशल चीज़ को दवाई नहीं खाते हड्डी जोड़ने की, आप बस प्लास्टर करते हो और अपनी बाजू को वहीं रखते हो, बॉडी को ठीक करना आता है। तो वैसे ही कोई डिज़ीज है, आप कंडीशंस दीजिए बॉडी को बॉडी को अपने आप को ठीक करना आएगा, लेकिन कंडीशंस नहीं देंगे तो दिक्कत हो जाए। तो I don't think कि किसी को भी डिज़ीज़ स्टेट में पूरी उम्र रहना चाहिए, मेडिसिन पूरी उम्र खानी चाहिए। I don't think that's the best way to live. तो I hope you enjoyed the video. I see you next time, till then bye.